Hello guys and welcome to A2R motoride. तो आज के वीडियो में अपन जानने वाले हैं Honda Unicorn BS6 और Honda Sp 125 में दोनों में से कौन सी बाइक बेहतर है। तो गाइस वीडियो में बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करें ताकि मेरे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। सबसे पहले बात कर लेते हैं लुक्स की। तो Honda Unicorn BS6 आपको स्पोर्टी साइड देखने को नहीं मिलती, कम्यूटर साइड देखने को मिलती है, सिंपल लगती है, बड़ी और बल्कि लगती है। और इस बाइक से आपको बिग बाइक फील मिलता है, हर एंगल से बाइक आपको अच्छी लगती है और बड़ी लगती है। बिग बाइक फील आपको बैठने पर भी देखने को मिलता है इसके अंदर। और ब्लैक कलर आपको बहुत अच्छा देखने को मिलता है Honda Unicorn के सीरीज़ के अंदर। इसके अंदर तीन कलर ऑप्शंस आते हैं, एक है ब्लैक, एक है रेड और एक है मैट ग्रे। तो कलर ऑप्शंस आपको अच्छे देखने को मिलते हैं Honda Unicorn के अंदर। और ये बाइक पूरी की पूरी कम्यूटर साइड देखने को मिलती है। अगर अपन दूसरे बाइक के सामने देखते हैं तो ये बाइक स्पोर्टी नहीं लगती। और Sp 125 के लुक्स आपको थोड़े बहुत स्पोर्टियर साइड देखने को मिलते हैं। Honda Unicorn BS6 से थोड़े ज़्यादा अपीलिंग देखने को मिलते हैं क्योंकि इसके अंदर आपको एलईडी हेडलाइट भी देखने को मिलती है, अट्रैक्टिव लुक्स हैं और न्यू डिज़ाइन है, इसकी वजह से बाइक बहुत ज़्यादा स्टाइलिश भी देखने को मिलती है। स्टिकर का यूज़ भी किया गया है इसके ऊपर, लेकिन बाइक के अंदर आपको Honda Unicorn BS6 जैसा बिग बाइक फील देखने को नहीं मिलता। बाइक के लुक्स नो डाउट बहुत अच्छे मिलते हैं, कलर ऑप्शंस भी अच्छे आते हैं, लेकिन आपको यूनिकॉर्न के सामने Sp 125 ज़्यादा बड़ी नहीं लगती। लेकिन अगर आपको स्टाइलिश बाइक लेनी हो तो Honda Sp 125 बहुत अच्छी लगती है क्योंकि इसके अंदर कलर के ऑप्शंस अच्छे आते हैं, स्टिकर के चेंजेस भी आपको अच्छे देखने को मिलते हैं। इसी के साथ इसके टैंक है, टैंक के ऊपर काउल भी देखने को मिलता है, जिससे बाइक को अच्छा खासा लुक देखने को मिलता है इसके टैंक के काउल की वजह से। अगर आपको स्टाइलिश बाइक चाहिए तो Sp 125 best रहेगी as compare to Honda Unicorn. Next बात कर लेते हैं इंस्ट्रूमेंट कंसोल की। तो Honda Unicorn के अंदर आपको ऑल एनालॉग इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको नेसेसरी इन्फॉर्मेशन मिलती है, जैसे कि speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge और इसी के साथ इंजन चेक लाइट देखने को मिलती है। ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं आती, पूरा का पूरा एनालॉग इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलता है। और यही बात करें Sp 125 की, तो Sp 125 में आपको फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन मिलती है सिवाय टैकोमीटर और मोबाइल कनेक्टिविटी के अलावा, क्योंकि इसके अंदर आपको speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge, gear position indicator, economy check light और इंजन चेक लाइट, ये सब सारे की सारी नेसेसरी इन्फॉर्मेशन और अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन मिलती है लाइव माइलेज के इन्फॉर्मेशन के साथ। तो इन्फॉर्मेशन के अंदर अगर आप देखने जाएँ तो आपको बेटर रहेगा Sp 125 का इंस्ट्रूमेंट कंसोल, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन बताती है अपने यूनिकॉर्न के सामने। तो अगर आपको अच्छा खासा इंस्ट्रूमेंट कंसोल या फिर डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल लेना है तो आपको Sp 125 prefer करना चाहिए, क्योंकि इंस्ट्रूमेंट कंसोल यूनिकॉर्न के अंदर अच्छा देखने को नहीं मिलता, एनालॉग आता है। नेक्स्ट बात करते हैं कंफर्टेबिलिटी की। तो दोनों बाइक में आपको सिंगल पीस सीट देखने को मिलती है, लेकिन यूनिकॉर्न की जो सीट आती है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, चौड़ी है और लंबी है। तो पीलियन हो या राइडर हो, दोनों को बहुत ज़्यादा कंफर्ट प्रोवाइड करती है। इसी के साथ अगर आप लॉन्ग राइड्स पर जाते हैं, ख़राब रास्तों पर हो या फिर हाईवे पर हो, अच्छे वेल मेंटेन रास्ते पर भी होंगे तो आपको अच्छा खासा कंफर्ट मिलेगा Honda Unicorn BS6 से, क्योंकि इसके अंदर जो सस्पेंशन सेटअप है सॉफ्ट साइड है। इसी के साथ सीट भी बहुत अच्छी मिलती है, Sp 125 से बेटर सीट आपको यूनिकॉर्न के अंदर देखने को मिलती है।
Unicorn का जो कंफर्ट लेवल है एस पी वन ट्वेंटी फाइव से बेटर देखने को मिलता है, क्योंकि ज़्यादा सीट अच्छी आती है और कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन आती है। इसी के साथ आपको सस्पेंशन भी अच्छे मिलते हैं। एस पी वन ट्वेंटी फाइव का भी कंफर्ट लेवल अच्छा आता है, लेकिन यूनिकॉर्न के सामने फीका पड़ जाता है। ज़्यादा कंफर्टेबल रहती है Honda Unicorn as compare to S P one twenty five. अब आ जाते हैं परफॉर्मेंस पर। तो नो डाउट यूनिकॉर्न का परफॉर्मेंस आपको अच्छा मिलता है, क्योंकि वन सिक्सटी थ्री सी सी का इंजन है और एस पी वन ट्वेंटी फाइव का भी अच्छा ही आता है परफॉर्मेंस, लेकिन यूनिकॉर्न का ज़्यादा आता है। लेकिन अगर मैं बात करूँ इनिशियल पिकअप की, तो इनिशियल पिकअप में थोड़ा आगे निकल जाती है अपनी S P one twenty five first या सेकंड गियर तक, लेकिन यूनिकॉर्न पीछे नहीं रहती। मिड रेंज बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आता है होंडा यूनिकॉर्न का और एस पी वन ट्वेंटी फाइव इसके सामने नहीं टिक पाती, क्योंकि इसका जो इंजन है बहुत ही ज़्यादा स्मूथ एंड रिफाइंड है। इसी के साथ परफॉर्मेंस ज़्यादा प्रोवाइड करता है Honda Unicorn BS6 का इंजन एस पी वन ट्वेंटी फाइव के one twenty five C C engine के सामने। तो अगर आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा चाहिए, माइलेज के साथ चाहिए, तो आप यूनिकॉर्न को प्रेफर कर रहे हो, क्योंकि एस पी वन ट्वेंटी फाइव उतना ज़्यादा परफॉर्मेंस निकाल के नहीं देती जितना Honda Unicorn BS6 निकाल के देती है। अब बात कर लेते हैं इंजन की। तो आपको यूनिकॉर्न के अंदर देखने मिलता है वन सिक्सटी थ्री सी सी का air cooled single cylinder four stroke two valve B S six compliant fuel injected engine, जिससे आपको पावर मिलती है ट्वेल्व पॉइंट नाइन पी एस की, टॉर्क मिलता है फोर्टीन पॉइंट सेवन न्यूटन मीटर का with five speed gear box. और इसी के साथ एस पी वन ट्वेंटी फाइव में आपको वन ट्वेंटी फाइव सी सी का air cooled single cylinder four stroke two valve B S six compliant fuel injected engine देखने को मिलता है, जिससे पावर मिलती है ten point eight B H P की, टॉर्क मिलता है टेन पॉइंट नाइन न्यूटन मीटर का with five speed gear box. अब यही बात कर ले दोनों के माइलेज की, तो आपको कम माइलेज निकाल के देती है होंडा यूनिकॉर्न। इसके अंदर आपको 55 टू 60 के एम पी एल का माइलेज मिलता है और एस पी वन ट्वेंटी फाइव में ज़्यादा माइलेज मिलता है 60 टू 65 के एम पी एल का। किसी किसी को 65 प्लस भी माइलेज मिलता है एस पी वन ट्वेंटी फाइव के इंजन से। तो इंजन अगर आपको ज़्यादा माइलेज वाला चाहिए और कम परफॉर्मेंस चाहिए तो आप एस पी वन ट्वेंटी फाइव के इंजन को प्रेफर करो। अगर आपको ज़्यादा परफॉर्मेंस चाहिए तो आप यूनिकॉर्न के इंजन को प्रेफर करो दोनों के अंदर। अब बात कर लेते हैं बिल्ड क्वालिटी की। इन दोनों बाइक में आपको बेटर बिल्ड क्वालिटी यूनिकॉर्न के अंदर देखने को मिलती है। एस पी वन ट्वेंटी फाइव की भी बिल्ड क्वालिटी अच्छी आती है, लेकिन यूनिकॉर्न की बेटर आती है बिल्ड क्वालिटी, पता नहीं क्यों, लेकिन आपको ज़्यादा अच्छी बिल्ड क्वालिटी होंडा यूनिकॉर्न के अंदर देखने को मिलती है एस पी वन ट्वेंटी फाइव के सामने। अब बात कर लेते हैं मेंटेनेंस कॉस्ट की या फिर सर्विस कॉस्ट की। अगर मैं पेड सर्विस कॉस्ट की बात करूं तो लगभग आठ सौ से नौ सौ रुपये देखने को मिलती है। दोनों के अंदर सर्विस कॉस्ट सेम आती है, सेम इंजन ऑयल यूज़ किया जाता है और दोनों में सेम सर्विस होती है। अगर आप ऑथोराइज सर्विस सेंटर पर सर्विस कराते हैं आपकी यूनिकॉर्न या फिर एस पी वन ट्वेंटी फाइव, तो आपको आठ सौ से नौ सौ रुपये खर्चा आएगा। और मैंने पेड सर्विस कॉस्ट का क्लियरली एक वीडियो बनाया था, इसमें आपको डिटेल में पेड सर्विस कॉस्ट बताई थी और नॉर्मल सर्विस कॉस्ट भी बताई थी, फ्री सर्विस कॉस्ट, तो वो भी वीडियोस चैनल पर चेकआउट करो। अब आ जाते हैं प्राइसिंग पर। यूनिकॉर्न की प्राइस आपको एक लाख चालीस हज़ार रुपये देखने को मिलती है और इस प्राइस ब्रैकेट में आपको सबसे अच्छा इंजन यूनिकॉर्न का ही देखने को मिलता है। दूसरी एफ जी वी थ्री आती है, अपाचे आती है, पल्सर आती है, लेकिन सबसे ज़्यादा स्मूथ, रिफाइंड और वेल बिल्ड इंजन देखने को मिलता है Honda Unicorn BS6 का। अगर आप एक बार टेस्ट राइड करेंगे तो आपको पता चलेगा कि यूनिकॉर्न बहुत ही ज़्यादा स्मूथ बाइक है, बहुत रिलायबल बाइक है। इसी के साथ बिल्ड क्वालिटी भी टॉप नॉच देखने को मिलती है। मानता हूँ कि इसके अंदर आपको ज़्यादा फीचर्स नहीं मिलते और इसी के साथ इसके अंदर आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलता है, जो कि एस पी वन ट्वेंटी।
के अंदर तो नहीं आता। तो ब्रेकिंग परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी मिलती है यूनिकॉर्न के अंदर, सस्पेंशन सेटअप बेटर आता है और इसकी जो राइड क्वालिटी है बहुत ही ज़्यादा उम्दा है, बहुत ही अच्छी आती है। टेस्ट राइड करेंगे तो आपको सब कुछ पता चलेगा। आप लॉन्ग राइड्स भी जाएंगे तो आपको कंफर्टेबिलिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। One of the comfortable bike है इस सेगमेंट के अंदर Unicorn BS6। और Sp 125 की ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है एक लाख दस हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये सस्ती आती है यूनिकॉर्न के सामने Sp 125। लेकिन इसके अंदर आपको 125 सीसी वाला इंजन मिलता है, यूनिकॉर्न में आपको 160 सीसी वाला इंजन मिलता है और ज़्यादा परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है, ज़्यादा स्मूथ इंजन आता है। माइलेज आपको इससे पाँच से छः किलोमीटर कम मिलता है, लेकिन आपको अच्छा इंजन यूनिकॉर्न के अंदर देखने को मिलता है as compare to SP 125। लेकिन अगर आपको माइलेज ज़्यादा चाहिए, पिकअप उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता और आपको फुल डिजिटल मीटर चाहिए जिसके अंदर आपको अच्छे खासे फीचर्स मिले, तो आपके लिए बेटर रहेगी Sp 125। और आपका बजट ही इतना है, एक लाख दस हज़ार तक है और यूनिकॉर्न नहीं ले सकते, या तो आप सेकंड हैंड में चेकआउट करो या फिर Sp 125 आपको पसंद आ रही है तो Sp 125 भी one of the best bike है 125 सीसी कैटेगरी के अंदर। अब दोनों में क्लियरली बता दूँ बेटर बाइक रहेगी Unicorn BS6, क्योंकि उसके अंदर आपको देखने को मिलता है single channel ABS, safety एक फीचर होगा। दोनों बाइक में आपको सेफ्टी में सिर्फ एक फीचर ज़्यादा मिलता है, वो है side stand engine cut off sensor, लेकिन ABS ज़्यादा अच्छा रहता है यूनिकॉर्न के अंदर। और आपको दोनों में बेटर कौन सी रहेगी तो मैं कहूँगा यूनिकॉर्न is better bike, क्योंकि माइलेज भी ज़्यादा अच्छा निकाल के देती है। दोनों में ज़्यादा नहीं निकालती लेकिन अपने सेगमेंट के सबसे अच्छा निकालती है और पिकअप आपको बहुत अच्छा निकाल के देती है Honda Unicorn. और दोनों के प्राइस में आपको तीस हज़ार रुपये का डिफरेंस देखने को मिलता है। दोनों अपने सेगमेंट के हिसाब से अपने प्राइस के हिसाब से अच्छे हैं, लेकिन बेटर बाइक आपको देखने को मिलती है Honda Unicorn BS6। तो गाइस आज के वीडियो में मैंने आपको Honda Unicorn BS6 और Honda Sp 125 इन दोनों में से बेटर बाइक कौन सी है ये सब बताया। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में बताना। तो गाइस बाइक से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करो, इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। आज के वीडियो में इतना ही, चलता हूँ, गुड बाय गाइस।